हे गाइस नमस्कार, आप लोगों का Top Ten Classes के प्यारे से यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। गाइस आज की लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं कक्षा बारह की भौतिक विज्ञान की मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक प्रकाश का विवर्तन। प्यारे बच्चों, प्रकाश का विवर्तन आपकी एक ऐसी टॉपिक है प्यारे बच्चों जो कि आपके एग्जाम में अधिकतर पूछा जाता है। तो आइए हम उन टॉपिक की चर्चा करते हैं। चर्चा करने से पहले चैनल पे नए आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा प्यारे बच्चों, और वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। तो आज हम समझेंगे प्रकाश का विवर्तन। तो प्यारे बच्चों, हम लोगों ने आज तक यही पढ़ते आया है कि जो प्रकाश होता है वो एक सीधी रेखा में क्या करता है, गमन करता है। आज तक हम लोगों को यही बताया जा रहा था, आप लोगों को यही बताया जा रहा था कि प्रकाश एक सीधी रेखा में क्या करता है, गमन करता है, प्रकाश एक सरल रेखा में गमन करता है। तो आज हम लोग प्रकाश के सीधी रेखा में गमन करने से थोड़ा सा जरा सा हट के सीखेंगे। फिर आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताइएगा क्या प्रकाश टेढ़ी मेढ़ी रेखा में भी चल सकता है या नहीं चल सकता। प्यारे बच्चों, इसका जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। चलिए अब ध्यान से देखिए, ऐसे एक दो एग्जाम, एक दो एग्जाम्पल उठाते तब आते हैं विवर्तन की परिभाषा पे। तो गाइस, जब आप लोगों ने कभी अपने कमरे में रहे होंगे और कमरे में लाइट जल रही हो और कमरे की दरवाजे को हल्का सा आप खोलिए तो कमरे के दरवाजे से निकलने वाली जो लाइट होती है वो थोड़ी सी कटी हुई प्रतीत होती होती कि नहीं? ऐसा आप लोगों ने देखा होगा, ऐसा आप लोगों ने किया होगा, परंतु वहां पर आप लोगों ने दिमाग नहीं लगाया कि क्या ये कौन सी घटना है प्रकाश की। ध्यान से देखिए, जब आप लोग अपने कमरे में रहते हो और कमरे की लाइट जलती रहती है और जैसे ही कमरे की दरवाजे को या खिड़की को जरा सा खोलते होंगे आप लोग, तो जो वो प्रकाश होता है और निकलने वाला जो प्रकाश होता है ना, वो थोड़ा सा किनारे से कट जाता है, किनारे से तिरछा हो जाता है और बाहर जाने के बाद चारों तरफ क्या हो जाता है, फैल जाता है। तो इसी घटना को हम क्या कहते हैं, विवर्तन कहते हैं। इसी घटना को क्या कहते हैं प्यारे बच्चों, विवर्तन कहते हैं। यानी अगर हम कहें, एक हम लोग ऐसा कोई स्लिट ले लेते हैं जिसमें केवल एक छिद्र हो, जिसमें क्या हो, केवल एक छिद्र हो, और दूसरा एक ऐसा पर्दा लेते हैं जिसमें कोई भी छिद्र ना हो। ध्यान से देखिएगा कि जब कोई प्रकाश किरण, जब कोई प्रकाश किरण किसी अवरोध या तीक्ष्ण किनारों से होकर क्या होती है, गुजरती है। जब कोई प्रकाश किरण किसी अवरोध या तीक्ष्ण किनारों से होकर क्या होती है, गुजरती है, तो हम लोगों को क्या लगता है कि ये प्रकाश किरणें सीधे निकल जानी चाहिए थी, ये प्रकाश किरणें सीधे निकल जानी चाहिए, सीधे गमन करती। परंतु प्यारे बच्चों ऐसा नहीं होता। जब प्रकाश किरण किसी अवरोध या तीक्ष्ण किनारों से होकर गुजरती है तो वो अपने मार्ग से थोड़ा सा टेढ़ी हो जाती है, अपने मार्ग से थोड़ा सा टेढ़ा हो जाता है। तो प्यारे बच्चों यह घटना, यह घटना प्रकाश का क्या कहलाता है, विवर्तन कहलाता है। यह पूरी घटना क्या कहलाता है? प्रकाश का विवर्तन कहलाता है। आप क्या समझ पाए कि प्रकाश का विवर्तन क्या होता है? प्रकाश का विवर्तन होता है कि जब कोई भी प्रकाश किरण, जब कोई भी प्रकाश किरण किसी अवरोध, किसी अवरोध या किसी तीक्ष्ण किनारों से होकर क्या करती, गुजरती है, तो अपने मार्ग से थोड़ा सा कटा हुआ या अपने मार्ग से थोड़ा टेढ़ा दिखाई पड़ती है। यह घटना प्रकाश का विवर्तन कहलाता है। प्यारे बच्चों, जो विवर्तन होता है वो आपका दो प्रकार का होता है। एक होता है fresnel विवर्तन, एक होता है fraunhofer विवर्तन। प्यारे बच्चों, विवर्तन कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार का होता है। एक होता है fresnel विवर्तन, एक होता है fraunhofer विवर्तन। अब हम समझेंगे fresnel विवर्तन और fraunhofer विवर्तन की परिभाषा। उससे पहले प्यारे बच्चों, अगर आप विवर्तन की परिभाषा लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं, या आपको स्क्रीन पे दिखाई पड़ रहा है, आप वहां से विवर्तन की परिभाषा को नोट कर सकते हैं, या मैं बोल दे रहा हूं आप यहां से नोट कर लीजिएगा। ठीक, एक बार रिपीट कर दे रहे हैं। क्या हमने बताया कि जब कोई प्रकाश किरण किसी अवरोध या तीक्ष्ण किनारों, ये अवरोध है, ये किनारा है प्यारे बच्चों, ये कटा हुआ है, यहां से ध्यान से देखिए, तो यहां से जब होकर गुजरेगी तो वो अपने मार्ग से थोड़ा सा टेढ़ा हो जाता है, अपने मार्ग से कटा हुआ दिखाई पड़ता है। तो यह घटना प्रकाश का क्या कहलाता है? विवर्तन कहलाता है। अब हम बात करेंगे, विवर्तन दो प्रकार का होता है, एक fraunhofer और एक fresnel विवर्तन। उनके बारे में हम लोग सीख लेते हैं, तब हम आगे की बात और करेंगे। तो गाइस, जो विवर्तन होता है वो विवर्तन कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का होता है। विवर्तन कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं। एक होता है fresnel विवर्तन और एक होता है fraunhofer विवर्तन। दो प्रकार के होते हैं। ठीक, एक तरफ हम समझ लेते हैं fresnel विवर्तन किसे कहते हैं और एक तरफ fraunhofer। अब क्या होता है कि fresnel विवर्तन क्या होता है, जब जब जो आपका प्रकाश स्रोत होता है प्यारे बच्चों, जब जो प्रकाश स्रोत होता है वो, और ये ध्यान से देखिए, ये कोई क्या है, प्रकाश स्रोत है, ये क्या है, कोई एक प्रकाश स्रोत है जिनसे निकल, जिनसे प्रकाश किरणें क्या हो रही, निकल रही हैं, जिनसे क्या कर रही हैं, प्रकाश किरणें क्या हो रही हैं प्यारे बच्चों, निकल रही हैं। अब ये हो गया कोई अवरोध, ये क्या हो गया, कोई अवरोध, और ये हो गई एक कोई पर्दा, ये हो गया आपका पर्दा, ये हो गया पर्दा, और ये हो गया अवरोध, ये हो गई अवरोध, और ये हो गया प्रकाश स्रोत।
तो प्यारे बच्चों जरा सा ध्यान से देखिएगा कि मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूं, fresnel विवर्तन कब होता है या fresnel विवर्तन किसे कहते हैं। ध्यान से देखना, fresnel विवर्तन किसे। अब देखिए क्या होता है fresnel विवर्तन। क्या होता है कि जब प्रकाश स्रोत, क्या, जब प्रकाश स्रोत और अवरोध या जब प्रकाश स्रोत या पर्दे के बीच की दूरी सीमित हो, जब प्रकाश स्रोत पर्दे के बीच की दूरी सीमित हो, या दूसरे शब्दों में हम बोले कि प्रकाश स्रोत पर्दे से काफी दूरी पर ना हो, तो इस प्रकार के विवर्तन को fresnel विवर्तन का नाम दिया जाता है। या हम दूसरे शब्दों में परिभाषित करें कि या तो प्रकाश स्रोत से निकलने वाली किरणों में किसी भी प्रकार का लेंस का उपयोग न किया गया हो, अर्थात हमारे कहने का मतलब है कि यहां पर न तो हम किसी प्रकार का उत्तल लेंस लगाए हैं, न तो किसी प्रकार का अवतल लेंस लगाए हैं, इसलिए हम इन्हें कौन सा विवर्तन कहेंगे, fresnel विवर्तन कहेंगे। इसलिए इनका नाम क्या दिया जाता है प्यारे बच्चों, fresnel विवर्तन नाम दिया जाता है। कौन सा विवर्तन नाम दिया जाता है, fresnel विवर्तन। कौन सा विवर्तन, fresnel विवर्तन का नाम देंगे। ध्यान से देखिए, fresnel विवर्तन क्या होता है कि जब पर्दा और प्रकाश स्रोत के बीच की दूरी सीमित होता है, मतलब कुछ दूरी पर स्थित होते हैं, तो इस प्रकार के जो विवर्तन की घटना घटित होती है उन्हें हम fresnel विवर्तन कहते हैं। या दूसरे शब्द में बोले कि जब प्रकाश स्रोत और पर्दे के बीच में किसी भी प्रकार का लेंस न लगाया गया हो तो जो विवर्तन होता है उसे हम fresnel विवर्तन कहते हैं। क्या इतनी बात आपकी क्लियर हुई? अब हम चल रहे हैं fraunhofer विवर्तन की बात करने। अब हम बात करेंगे प्यारे बच्चों fraunhofer विवर्तन क्या होता है। तो ध्यान से देखिएगा कि इस बार जो प्रकाश स्रोत है ना वो अनंत दूरी पर स्थित है, यानी हम कह सकते हैं कि यदि प्रकाश स्रोत पर्दे से अनंत दूरी पर स्थित होता है तो उस समय जो विवर्तन की घटना होती है वो कौन सी विवर्तन होती है, fraunhofer विवर्तन कहलाता है। हम एक बार फिर से इसको समझते हैं। यदि प्रकाश स्रोत यानी जिस स्रोत से प्रकाश किरणें निकल रही हैं वो प्रकाश स्रोत पर्दे से काफी दूरी पर होता है, पर्दे से दूरी निश्चित नहीं होती है, तो उसको हम क्या कहते हैं, fraunhofer विवर्तन कहते हैं। अब क्या होता है कि ये जो प्रकाश किरणें हैं, अनंत से चलने वाली ये जो प्रकाश किरणें हैं ये अवरोध तक पहुंचती हैं, अवरोध तक क्या होती हैं, पहुंचती हैं। अब हम लोग क्या करते हैं प्यारे बच्चों, ध्यान से देखिएगा, जब ये अवरोध तक क्या करती हैं, पहुंचने लगती हैं, तो ये अवरोध से होकर गुजर नहीं पाती, अवरोध से होकर क्या करती हैं, गुजर नहीं पाती।
तो हम क्या करते हैं, यहां पर एक लेंस का क्या कर देते हैं, उपयोग कर देते हैं। एक लेंस का क्या कर देते हैं, उपयोग कर देते हैं। और लेंस का उपयोग करने के पश्चात ये जो प्रकाश किरणें होती हैं जब इस अवरोध या तीक्ष्ण किनारों से गुजरेंगी, अब ध्यान से देखिएगा, ये अवरोध और तीक्ष्ण किनारों से होकर गुजरने वाली हैं, तो ध्यान से देखिए, अब ये प्रकाश किरणें अवरोध या तीक्ष्ण किनारों से होकर क्या कर रही हैं, गुजर रही हैं। तो जब ये अवरोध या तीक्ष्ण किनारों से होकर गुजरती हैं तो फिर से ये अपने मार्ग से क्या हो जाती हैं, टेढ़ा हो जाती हैं। तो इस घटना को हम क्या कहते हैं, fraunhofer विवर्तन कहते हैं। यानी हम दूसरे इनकी परिभाषा इस प्रकार दे सकते हैं प्यारे बच्चों कि fraunhofer विवर्तन वह विवर्तन होता है जिसमें प्रकाश स्रोत अनंत दूरी पर स्थित होता है, जिसमें प्रकाश स्रोत की पर्दे से जो दूरी होती है वो काफी अधिक होती है, या हम कह दें या यहां पर एक लेंस का क्या कर दिया जाता है, उपयोग किया जाता है, तो उस विवर्तन को fraunhofer विवर्तन कहते हैं। एक बार हम विवर्तन से शुरू कर रहे हैं और पूरे विवर्तन को फिर से एक बार क्लियर कर देंगे, जिससे जहां भी आपकी कोई डाउट हो वो सारी चीजें क्या हो जाए, क्लियर हो जाए। तो भैया हमने विवर्तन की परिभाषा आपको क्या बताया था कि जब कोई जो प्रकाश किरण होती है, जब कोई प्रकाश किरण किसी अवरोध या तीक्ष्ण किनारों से होकर गुजरती है तो वह अपने मार्ग से क्या हो जाती है, कट जाती है, वह अपने मार्ग से विचलित हो जाती है। तो इसे हम क्या कहते हैं, विवर्तन की घटना कहते हैं। इसे हम क्या कहते हैं, विवर्तन कहते हैं। विवर्तन भैया दो प्रकार का होता है, कौन कौन सा, एक fresnel विवर्तन होता है और एक होता है fraunhofer विवर्तन। fresnel विवर्तन क्या होता है कि जो प्रकाश स्रोत होता है वो पर्दे से एक निश्चित दूरी पर स्थित होती है। पर्दे से कौन सी दूरी पर स्थित होती है प्यारे बच्चों, निश्चित दूरी पर स्थित हो तो तब जो विवर्तन होगा वो fresnel विवर्तन होगा। और fraunhofer विवर्तन में क्या होता है कि यदि प्रकाश स्रोत काफी दूरी पर हो, यदि प्रकाश स्रोत पर्दे से अनंत दूरी पर स्थित हो और एक लेंस या दो लेंस का उपयोग किया गया हो तो जो विवर्तन होता है वो fraunhofer विवर्तन कहलाता है। उम्मीद है कि आपको प्यारे बच्चों विवर्तन की जो विवर्तन और विवर्तन के प्रकार दोनों समझ में आए होंगे। अब हम नेक्स्ट टॉपिक में चर्चा करने वाले हैं एकल झिर्री द्वारा विवर्तन, एकल झिर्री द्वारा प्रकाश का विवर्तन, जो कि एग्जाम में बहुत बार पूछा है प्यारे बच्चों। इसी टॉपिक के साथ ही आपका जो चैप्टर है प्रकाश की वो पूर्ण रूप से क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। तब जो हम आगे पढ़ेंगे वो नया चैप्टर होगा प्यारे बच्चों। तो आप चाहो तो इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिएगा। फिर हम बातें करने वाले हैं एकल झिर्री द्वारा प्रकाश। तो गाइज अब हम बात करेंगे एकल झिर्री द्वारा प्रकाश का विवर्तन क्या होता है। तो एकल झिर्री का मतलब है कि यंग के प्रयोग में हम लोग द्विझिर्री का उपयोग कर रहे थे, यानी हम कह सकते हैं एकल झिर्री का मतलब होता है कि।
एक ऐसा पर्दा, एक ऐसा स्लिट जिसमें केवल एक छिद्र होता है उसे हम एकल झिर्री कहते हैं। और जब द्विझिर्री की बात आती है तो उसमें दो छिद्र होते हैं। प्यारे बच्चों, आप एक बार ये आप क्लियर कर लीजिए, जब आप यंग का प्रयोग पढ़ रहे थे तो दो छिद्र वाला पर्दा उपयोग करते थे, एक का नाम आप एस वन करते थे और एक का नाम एस टू करते थे। परंतु अब हम लोग जब ये पढ़ने जा रहे हैं, एकल झिर्री जो पढ़ने जा रहे हैं, एकल झिर्री में क्या होता है, ओनली एक छिद्र होता है। तो आप ये कंफ्यूजन अपनी दूर कर लीजिएगा कि एकल झिर्री किसे कहते हैं, एक ऐसा पर्दा जिसमें केवल एक छिद्र होता है उसे हम एकल झिर्री कहते हैं, और द्विझिर्री किसे कहते हैं, जिसमें दो छिद्र होते हैं उन्हें हम द्विझिर्री कहते हैं। प्यारे बच्चों, तो एकल झिर्री द्वारा प्रकाश का विवर्तन क्या होता है, तो ध्यान से देखना कि हमने कहा कि हम मान लेते हैं कि ये कोई स्लिट है और जिसमें एक झिर्री, एक छिद्र है, जिसका हम नाम देना चाहें तो यस नाम दे दे, चाहे एस वन नाम दे दे, चाहे एस टू नाम दे दे, कुछ भी दे सकते हो प्यारे बच्चों। और यहां पर एक ऐसा पर्दा मान लेते हैं जिसमें कोई भी छिद्र नहीं है। ध्यान से देखिएगा, अब क्या होता है कि जो प्रकाश किरणें आती हैं यहां पर, यहां पर यंग के प्रयोग में हम लोगों ने दो प्रकाश किरणों को आपतित करा रहे थे, परंतु यहां पर प्रकाश किरणें जो आपतित होने वाली प्रकाश किरणें हैं उनकी कोई भी संख्या नहीं है। यानी कहने का मतलब है कि प्रकाश किरणें अनंत हो सकती हैं, बहुत सारी प्रकाश किरणें इस अवरोध या इस तीक्ष्ण किनारों से होकर क्या करेंगी, गुजरेंगी। तो आइए केवल हम जो है बात करते हैं यहां से गुजरने वाली फर्स्ट किरण और लास्ट किरण की बात करेंगे। तो ध्यान से देखना क्या होता है प्यारे बच्चों कि जब तक ये जो प्रकाश किरणें होती हैं वो सीधी होकर जाती रहती हैं, जब कोई प्रकाश किरणें सीधे होकर चलती रहती हैं और जैसे ही वो, वो किसी अवरोध या तीक्ष्ण किनारों से होकर गुजरती हैं तो वो क्या कर जाती हैं कि अपने मार्ग से कट जाती हैं, इसी को हम विवर्तन कहते हैं। तो मान लेते हैं प्यारे बच्चों कि यहां पर कोई बिंदु क्या है, P है, जिस पे यहां से चलने वाली प्रकाश किरणें एक जा रही है और यहां से चलने वाली एक प्रकाश किरणें और जा रही है। प्यारे बच्चों ध्यान से देखिएगा, ये दो प्रकाश किरणें हो गई। जरा सा हम लोगों को थोड़ा सा और बड़ा सा चित्र बनाना चाहिए था जिससे आपको समझने में क्या होता, आसानी पूर्वक होते। चलिए यहां पर भी हम लोग समझ लेंगे। तो ध्यान से देखिएगा, इस बिंदु से जाने वाली और यहां से चलने वाली, ये आपकी पहली प्रकाश किरण है और ये आपकी अंतिम प्रकाश किरण है। अगर आप सोच रहे होंगे कि इसके बीच में से कोई नहीं जा रहा प्यारे बच्चों, तो ऐसा नहीं हो सकता। ऐसा है कि इसमें से हजारों अनंत अनंत प्रकाश किरणें यहां से होकर पी तक क्या हो रही हैं, जा रही हैं। तो ध्यान से देखिएगा, हमने क्या नाम दे दिया, अगर इनका नाम दे देते हैं प्यारे बच्चों, ध्यान से देखिएगा, अगर हम इनका नाम दे दे ए नाम दे दे, इनका नाम क्या दे दे, बी नाम दे दे, यानी छिद्र का एक किनारा ए है और छिद्र का दूसरा किनारा क्या है, बी है। ध्यान से देखिएगा, अब यहां से यहां तक जाने वाली फर्स्ट किरण और दूसरी किरण के द्वारा अपनाए गए पथ को पथ अपनाए गए जो पथ होते हैं, पथ का जो अंतर आता है उसे हम कहते हैं पथांतर कहते हैं प्यारे बच्चों। यानी अगर मुझे P पे बताना है कि P पर पहुंचने वाली जो प्रकाश किरण है उनका जो है उनका जो प्रतिरूप है वो दीप्त होगा कि अदीप्त होगा, तो हम पथांतर विधि को अपनाएंगे। जैसे हम लोगों ने यंग के प्रयोग में लगाया था वैसे सेम टू सेम यहां पर भी प्रोसेस अपनाएंगे। तो प्यारे बच्चों ध्यान से देखिएगा कि मैंने कहा जैसे ये कोई बिंदु P हो गया और यहां से यहां से एक प्रकाश किरणें जा रही हैं P पर जाने के लिए, एक यहां से जा रही हैं और एक यहां से जा रही हैं प्यारे बच्चों, तो यहां से जा रही हैं। तो ये ऐसा ही सेम चित्र बना है जैसे आपके यहां पर बना है कि ये दो प्रकाश किरणें P पर पहुंच रही। तो P पर पहुंचने वाली इन तरंगों का अगर मुझे पथांतर निकालना है प्यारे बच्चों, तो हम इस बिंदु से इस पे क्या खींच देंगे, लंब खींच देंगे। और जब इस बिंदु से हम लंब खींच देंगे तो नाम आपने दिया है, यह ए नाम दिया है, यहां नाम ए दिए थे, यहां बी दिए थे, यहां हम क्या नाम दे देते हैं, सी नाम दे देते हैं। तो प्यारे बच्चों P पर जो पहुंचने वाली ये दोनों तरंगे हैं, उन दोनों तरंगों के पथों का अंतर ओनली केवल बीसी के क्या हो रहा है, बराबर हो रहा है। जैसे ही हम लोगों ने लंब खींचा तो इधर की यहां से लेके यहां तक की दूरी, यहां से लेके यहां तक की दूरी सेम हो गई, परंतु जो अंतर आ रहा था वो आपका बाहर निकल के आ गया, यानी बीसी। यानी P पे पहुंचने वाली तरंगों का अगर मुझे पथांतर निकालना है तो मुझे A से क्या करना पड़ेगा प्यारे बच्चों, लंब खींचना पड़ेगा, जो कि कहां पर प्रतिच्छेद कर रहा है, C पर प्रतिच्छेद कर रहा है। कहां पर प्रतिच्छेद कर रहा है प्यारे बच्चों, C पर। और मान लेते हैं कि यहां पर जो एंगल है वो कितना है, थीटा है। देखिए सेम प्रोसेस हम लोगों ने यही किया है। देखिए ऐसे जो चीज यहां वहां थोड़ा सा छोटा है, यहां पर आपको बड़ा दिखा दे रहे हैं, ये मान लेते हैं थीटा। ठीक, क्या आप इतनी बात समझे? तो हम लिखेंगे, अब क्या लिखेंगे कि माना कोई एक एकल झिल्ली है जिसमें छिद्र जो है आपका ए बी है, जिसमें छिद्र क्या है, ए बी है, उससे कुछ दूरी पर एक पर्दा है जिस पे बिंदु P है, P पे पहुंचने वाली P पर पहुंचने वाली तरंगों का जो पथांतर होगा अब वही हम निकालेंगे और उसी पथांतर की सहायता से बताएंगे कि P पर संपोषी होने वाला है कि विनाशी होने वाला है। तो चलिए, उम्मीद है कि आपको जरूर समझ में आया होगा प्यारे बच्चों। अभी एक बार जैसे ही पूरा टॉपिक क्लियर करेंगे तो एक बार इसको हम रिवाइज जरूर कर देंगे। ध्यान से देखिएगा क्या लिखते हैं कि माना माना कोई एकल झिर्री है माना कोई एकल झिरी है जिसका छिद्र का किनारा ए बी है। क्या है प्यारे बच्चों? ए बी है, ठीक। ए बी से चलने वाली, ए और बी से चलने वाली, ए बी से निकलने वाली, निकलने वाली, निकलने वाली तरंगों का पथांतर, तरंगों का पथांतर। तो प्यारे बच्चों जो तरंगों का जो पथांतर होता है वो कौन है? बीसी है। तरंगों का पथांतर किसके बराबर है? बीसी के। तो बीसी हमको ज्ञात करने के लिए त्रिभुज एबीसी का मदद ले लेंगे। क्या ले लेंगे? त्रिभुज एबीसी। त्रिभुज एबीसी में ध्यान से देखिएगा, त्रिभुज एबीसी में अगर हम इनके बीच की दूरी मान देते हैं ए मान देते हैं, क्या नाम दे देते हैं? ए। ध्यान से देखिएगा, दोनों छिद्रों के बीच की दूरी को हम ए नाम दे देते हैं, ठीक। तो त्रिभुज एबीसी में मुझे बीसी चाहिए तो कोण के सामने वाली भुजा लंब होती है, लंब और ये कर्ण, लंब और कर्ण, तो लंब और कर्ण किसमें आता है प्यारे बच्चों? साइन थीटा में। तो साइन थीटा बराबर हो जाएगा लंब बटे क्या? कर्ण। लंब बटे क्या होता है प्यारे बच्चों? कर्ण होता है। तो साइन थीटा, तो यहाँ लंब जो है बीसी है जो कि आपको जरूरत है, और जो कर्ण है वो आपका ए बी है। कर्ण कौन है? ए बी है। अगर हम वैल्यू रख दें तो बीसी की वैल्यू कितनी पता नहीं, परंतु ए बी की वैल्यू ए है, तो रख देते हैं। तो साइन थीटा इक्वल टू क्या आ जाएगा? ध्यान से देखिएगा, बीसी बटे ए आ जाएगा। बीसी बटे क्या आ जाएगा? ए। क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं तो बीसी इक्वल टू क्या आ जाएगा? A sine theta. BC equal to क्या आ जाएगा? A sine theta. BC को ही हम लोग क्या कहते हैं? पथांतर कहते हैं। क्या कहते हैं प्यारे बच्चों? पथांतर। पथांतर को हम लोग डेल्टा एक्स के रूप में भी जानते हैं, जो कि आया है आपका ए साइन थीटा, ठीक। ये आया आपका पथांतर। पी पे पहुँचने वाली तरंगों का जो पथांतर था वो आपका ये आया, समीकरण नंबर एक नाम दे देते हैं, ठीक। क्या इतनी बात आपकी क्लियर हो गई? पी पे पहुँचने वाली तरंगों का जो पथांतर आया वो ए साइन थीटा के क्या आया? इक्वल टू आया है। अब अगर हम बात करें यहाँ पर संपोषी और विनाशी के लिए क्या करते हैं, शर्त रखते हैं, क्योंकि जो ये पी पे पहुँचने वाली प्रतिरूप है या पी पे पहुँचने वाली ये जो पट्टी बन रही है, यहाँ पर दीप्त और अदीप्त के रूप में पट्टी बनती है प्यारे बच्चों। तो आइए पहले हम समझते हैं कि मान लेते हैं कि माना बिंदु पी पर क्या प्राप्त हो रहा है, दीप्त पट्टी बन रही है।
माना बिंदु P पर क्या होता है, दीप्त पट्टी बन रही है। तो ध्यान से देखना, दीप्त के लिए क्या होता है प्यारे बच्चों, संपोषी व्यतिकरण होता है, और विनाशी के लिए क्या होता है, अदीप्त पट्टी बनती है। इस बात को ध्यान से देखिएगा। तो आइए क्या बात करते हैं संपोषी व्यतिकरण के लिए। पहला स्टार्ट करेंगे संपोषी, संपोषी व्यतिकरण के लिए पथांतर, संपोषी व्यतिकरण के लिए पथांतर। तो पथांतर हमने पढ़ा था डेल्टा एक्स बराबर एन लैम्डा या यम लैम्डा, कुछ भी पढ़े थे ऐसा करके, delta x equal to m lambda. ये संपोषी व्यतिकरण के लिए प्यारे बच्चों। अगर हम समीकरण नंबर इसको दो दे दें, जहां जहां m इक्वल टू क्या होता था, जीरो, फिर एक होता था, फिर दो होता था, फिर तीन होता था। अगर जीरो रखते थे तो डेल्टा x का मान जीरो आता था, ठीक। एक रखते थे तो लैम्डा आता था, दो रखते थे तो दो लैम्डा आता था, तीन रखते थे तो तीन लैम्डा आता था। फिलहाल आपका ऐसे डॉट डॉट बढ़ता जाता था। तो डेल्टा एक्स की संख्यात्मक वैल्यू लैम्डा, टू लैम्डा, तीन लैम्डा, चार लैम्डा, पांच लैम्डा ऐसे करके चला आता था प्यारे बच्चों। तो ये है डेल्टा एक्स की वैल्यू संपोषी व्यतिकरण के लिए। अगर हम बात करें समीकरण एक और दो की क्या कर दे, तुलना कर दे, तो समीकरण एक और दो की क्या किया जा सकता है, तुलना किया जा सकता है। तो जब हम समीकरण एक और दो की क्या करेंगे, कंपेयरिंग करेंगे, तो प्यारे बच्चों अब हम समीकरण एक और दो की क्या करेंगे, तुलना करेंगे। तो समीकरण एक व दो की तुलना करने पर जैसे ही आप प्यारे बच्चों समीकरण एक और दो की तुलना करेंगे तो ये पक्ष बराबर है तो ये वाला पक्ष भी बराबर हो जाएगा, A sine theta equal to m lambda आ जाएगा। ध्यान से देखिएगा, अब यहां पर जो हमारी पट्टी प्राप्त होगी, यहां पर जो पट्टी होगी वो आपकी निम्निष्ठ होगी। क्या होगी प्यारे बच्चों, निम्निष्ठ होगी, अर्थात हम कह सकते हैं अदीप्त पट्टी होने वाली है। यहाँ पर अंधेरा होने वाला है, निम्निष्ठ होगा। क्या होगा प्यारे बच्चों, निम्निष्ठ होगा। इस बात को ध्यान दीजिएगा। अब अगर आप सोच रहे होंगे कि सर जी आप संपोषी व्यतिकरण के लिए ये निम्निष्ठ क्या बता रहे हैं, अर्थात यहाँ पर विनाशी होगा। क्या होगा प्यारे बच्चों, विनाशी होगा, मतलब अदीप्त पट्टी प्राप्त होगी। क्या प्राप्त होगा प्यारे बच्चों, अदीप्त पट्टी प्राप्त होगी। अब आप ये कह रहे होंगे कि सर जी आप तो संपोषी व्यतिकरण के लिए पथांतर का फॉर्मूला लगाए, तो यहाँ तो दीप्त पट्टी प्राप्त होना चाहिए प्यारे बच्चों, परंतु ऐसा नहीं होता दोस्तों। ध्यान से देखिएगा, जब आप, अभी मैं बताऊंगा अभी क्यों नहीं होता, परंतु पहले उसे आप समझ लीजिए।
जो आपको लिखना है, एग्जाम में ध्यान देना है कि आप यंग के प्रयोग में जहां संपोषी होता था वहां दीप्त पट्टी बनती थी, परंतु यहां एकल झिर्री की बात हो रही है, वहां दो झिर्री की बात होती थी। प्यारे बच्चों यहां एकल झिर्री की बात हो रही है, वहां दो प्रकाश किरणें थे और यहां पर जो है बहुत सारे प्रकाश किरण एक साथ जा रहे हैं। इस कारण जो है यहां पर, इस कारण जो वहां दीप्त पट्टी होता है, जब जो कंडीशन वहां उच्चिष्ट के लिए होगा वो कंडीशन यहां निम्निष्ठ के लिए होगा। जो कंडीशन यंग के प्रयोग में संपोषी के लिए था वो कंडीशन यहां विनाशी देता है, और जो कंडीशन यंग में विनाशी था वो यहां पर संपोषी देगा प्यारे बच्चों। तो इसीलिए जब हम लोगों ने संपोषी व्यतिकरण का पथांतर रखा तो हमको जो रिजल्ट मिला वो रिजल्ट मिला निम्निष्ठ विनाशी अदीप्त पट्टी, यानी वहां पर अंधकार हो जाएगा प्यारे बच्चों, वहां पर विनाशी व्यतिकरण होगा। अब कैसे होता अभी हम उसकी एक्सप्लेन जरूर करेंगे, थोड़ा समय और इंतजार कर लो बस। अब हम बात कर ले विनाशी व्यतिकरण के लिए पथांतर। किसकी बात कर ले प्यारे बच्चों? विनाशी व्यतिकरण के लिए पथांतर। तो ध्यान से देखिएगा, अब हमारी यहां से अगली टॉपिक आती है विनाशी व्यतिकरण के लिए पथांतर। विनाशी व्यतिकरण के लिए पथांतर, व्यतिकरण के लिए पथांतर। तो ध्यान से देखिएगा, विनाशी व्यतिकरण के लिए पथांतर क्या होता है? हमने पढ़ा है विनाशी व्यतिकरण के लिए पथांतर होता है delta x equal to two m minus one lambda by two, lambda by two यही होता है ना, two m minus one lambda by two यही होता है, टू डी होता है, ठीक यही है। ध्यान से देखिएगा प्यारे बच्चों, अब आपने ये पढ़ा है विनाशी व्यतिकरण के लिए पथांतर पढ़ा है two m minus one lambda बटे दो। तो अगर हम इसे समीकरण नंबर क्या नाम दे दे, तीन दे, और समीकरण एक और तीन की क्या कर दे, तुलना कर दे, तो क्या मिल जाएगा, ए साइन थीटा। समीकरण एक व तीन से हम तुलना कर रहे हैं तो क्या मिलेगा, A sine theta equal to two m minus one, उसके बाद लैम्डा बटे कितना, दो हो गए प्यारे बच्चों। तो जब ये कंडीशन आता है तो इस कंडीशन में आपकी जो दीप प्राप्त होता है वो उच्चिष्ट होता है। क्या होता है प्यारे बच्चों, जो विवर्तन होता है वो आपकी उच्चिष्ट होती है, अर्थात हम कह सकते हैं यहाँ संपोषी की घटना घटित होगी और साथ में दीप्त पट्टी प्राप्त होगी। कौन सी पट्टी होगी, दीप्त। यानी जब हम कह सकते हैं कि जब विनाशी व्यतिकरण का कंडीशन रखते हैं, जब विनाशी के लिए पथांतर वाला कंडीशन रखते हैं, तो विवर्तन में क्या प्राप्त होता है, उच्चिष्ट प्राप्त होता है, यहां पर संपोषी की प्राप्त होता है, यहां पर दीप्त पट्टी प्राप्त होती है। यानी यंग के प्रयोग में जो घटनाएं आपको संपोषी के लिए होंगी वो यहाँ विवर्तन में विनाशी हो जाएगा, और जो घटनाएं वहां विनाशी होगा वो घटना यहाँ पर संपोषी हो जाता है। अब आखिर ऐसा क्यों होता है कि संपोषी में आपको अदीप्त प्राप्त होता है और विनाशी में आपको दीप्त प्राप्त होता है? आइए हम उन्हीं की अब चल रहे हैं व्याख्या करने कि संपोषी का दीप्त क्यों नहीं हुआ और विनाशी का जो है क्यों अदीप्त नहीं हुआ। तो प्यारे बच्चों, इन सभी प्रश्नों का जवाब हम आपको जरूर देंगे। ध्यान से देखना क्या होता है, क्यों ऐसा प्रोसेस होता है। प्यारे बच्चों आइए अब इनको हम क्या कर दे रहे हैं, मूव कर दे रहे हैं, तब समझेंगे। तब तक आप चाहो तो इसका संपोषी व्यतिकरण के लिए पथांतर, संपोषी व्यतिकरण के लिए पथांतर, तो पथांतर हमने पढ़ा था डेल्टा एक्स बराबर एन लैम्डा या यम लैम्डा, कुछ भी पढ़े थे ऐसा करके, delta x equal to m lambda. ये संपोषी व्यतिकरण के लिए प्यारे बच्चों। अगर हम समीकरण नंबर इसको दो दे दें, जहां जहां m equal to क्या होता था जीरो, फिर एक होता था, फिर दो होता था, फिर तीन होता था। अगर जीरो रखते थे तो डेल्टा x का मान जीरो आता था, ठीक। एक रखते थे तो लैम्डा आता था, दो रखते थे तो दो लैम्डा आता था, तीन रखते थे तो तीन लैम्डा आता था। फिलहाल आपका ऐसे डॉट डॉट बढ़ता जाता था। तो डेल्टा एक्स की संख्यात्मक वैल्यू लैम्डा, टू लैम्डा, तीन लैम्डा, चार लैम्डा, पांच लैम्डा ऐसे करके चला आता था प्यारे बच्चों। तो ये है डेल्टा एक्स की वैल्यू संपोषी व्यतिकरण के लिए। अगर हम बात करें समीकरण एक और दो की क्या कर दे, तुलना कर दे, तो समीकरण एक और दो की क्या किया जा सकता है, तुलना किया जा सकता है। तो जब हम समीकरण एक और दो की क्या करेंगे, कंपेयरिंग करेंगे, तुलना करेंगे, तो प्यारे बच्चों अब हम समीकरण एक और दो की क्या करेंगे, तुलना करेंगे। तो समीकरण एक व दो की तुलना करने पर जैसे ही आप प्यारे बच्चों समीकरण एक और दो की तुलना करेंगे तो ये पक्ष बराबर है तो ये वाला पक्ष भी बराबर हो जाएगा, A sine theta equal to m lambda आ जाएगा। ध्यान से देखिएगा, अब यहां पर जो हमारी पट्टी प्राप्त होगी, यहां पर जो पट्टी होगी वो आपकी निम्निष्ठ होगी। क्या होगी प्यारे बच्चों, निम्निष्ठ होगी, अर्थात हम कह सकते हैं अदीप्त पट्टी होने वाली है। यहाँ पर अंधेरा होने वाला है, निम्निष्ठ होगा। क्या होगा प्यारे बच्चों, निम्निष्ठ होगा। इस बात को ध्यान दीजिएगा। अब अगर आप सोच रहे होंगे कि सर जी आप संपोषी व्यतिकरण के लिए ये निम्निष्ठ क्या बता रहे हैं, अर्थात यहाँ पर विनाशी होगा। क्या होगा प्यारे बच्चों, विनाशी होगा, मतलब अदीप्त पट्टी प्राप्त होगी। क्या प्राप्त होगा प्यारे बच्चों, अदीप्त पट्टी प्राप्त होगी। अब आप ये कह रहे होंगे कि सर जी आप तो संपोषी व्यतिकरण के लिए पथांतर का फार्मूला लगाए तो यहाँ तो दीप्त पट्टी प्राप्त होना चाहिए प्यारे बच्चों, परंतु ऐसा नहीं होता दोस्तों। ध्यान से देखिएगा, जब आप, अभी मैं बताऊंगा अभी क्यों नहीं होता, परंतु पहले उसे आप समझ लीजिए। जो आपको लिखना है एग्जाम में ध्यान देना है कि आप यंग के प्रयोग में जहां संपोषी होता था वहां दीप्त पट्टी बनती थी, परंतु यहां एकल झिर्री की बात हो रही है, वहां दो झिर्री की बात होती थी। प्यारे बच्चों, यहां एकल झिर्री की बात हो रही है, वहां दो प्रकाश किरणें थे और यहां पर जो है बहुत सारे प्रकाश किरण एक साथ जा रहे हैं। इस कारण जो है यहां पर, इस कारण जो वहां दीप्त पट्टी होता है, जब जो कंडीशन वहां उच्चिष्ट के लिए होगा वो कंडीशन यहां निम्निष्ठ के लिए होगा। जो कंडीशन यंग के प्रयोग में संपोषी के लिए था वो कंडीशन यहां विनाशी देता है, और जो कंडीशन यंग में विनाशी था वो यहां पर संपोषी देगा प्यारे बच्चों। तो इसीलिए जब हम लोगों ने संपोषी व्यतिकरण का पथांतर रखा तो हमको जो रिजल्ट मिला वो रिजल्ट मिला निम्निष्ठ विनाशी अदीप्त पट्टी, यानी वहां पर अंधकार हो जाएगा प्यारे बच्चों, वहां पर विनाशी व्यतिकरण होगा। अब कैसे होता अभी हम उसकी एक्सप्लेन जरूर करेंगे, थोड़ा समय और इंतजार कर लो बस। अब हम बात कर ले विनाशी व्यतिकरण के लिए पथांतर। किसकी बात कर ले प्यारे बच्चों? विनाशी व्यतिकरण के लिए पथांतर। तो ध्यान से देखिएगा, अब हमारी यहां से अगली टॉपिक आती है विनाशी व्यतिकरण के लिए पथांतर। विनाशी व्यतिकरण के लिए पथांतर, व्यतिकरण के लिए पथांतर। तो ध्यान से देखिएगा, विनाशी व्यतिकरण के लिए पथांतर क्या होता है? हमने पढ़ा है विनाशी व्यतिकरण के लिए पथांतर होता है delta x equal to two m minus one lambda by two, lambda by two यही होता है ना, two m minus one lambda by two यही होता है, टू डी होता है, ठीक यही है। ध्यान से देखिएगा प्यारे बच्चों, अब आपने ये पढ़ा है विनाशी व्यतिकरण के लिए पथांतर पढ़ा है two m minus one lambda बटे दो। तो अगर हम इसे समीकरण नंबर क्या नाम दे दे, तीन दे, और समीकरण एक और तीन की क्या कर दे, तुलना कर दे, तो क्या मिल जाएगा, ए साइन थीटा। समीकरण एक व तीन से हम तुलना कर रहे हैं तो क्या मिलेगा, A sine theta equal to two m minus one, उसके बाद लैम्डा बटे कितना, दो हो गए प्यारे बच्चों। तो जब ये कंडीशन आता है तो इस कंडीशन में आपकी जो दीप प्राप्त होता है वो उच्चिष्ट होता है। क्या होता है प्यारे बच्चों, जो विवर्तन होता है वो आपकी उच्चिष्ट होती है, अर्थात हम कह सकते हैं यहाँ संपोषी की घटना घटित होगी और साथ में दीप्त पट्टी प्राप्त होगी। कौन सी पट्टी होगी, दीप्त। यानी जब हम कह सकते हैं कि जब विनाशी व्यतिकरण का कंडीशन रखते हैं, जब विनाशी के लिए पथांतर वाला कंडीशन रखते हैं, तो विवर्तन में क्या प्राप्त होता है, उच्चिष्ट प्राप्त होता है, यहां पर संपोषी की प्राप्त होता है, यहां पर दीप्त पट्टी प्राप्त होती है। यानी यंग के प्रयोग में जो घटनाएं आपको संपोषी के लिए होंगी वो यहाँ विवर्तन में विनाशी हो जाएगा, और जो घटनाएं वहां विनाशी होगा वो घटना यहाँ पर संपोषी हो जाता है। अब आखिर ऐसा क्यों होता है कि संपोषी में आपको अदीप्त प्राप्त होता है और विनाशी में आपको दीप्त प्राप्त होता है? आइए हम उन्हीं की अब चल रहे हैं व्याख्या करने कि संपोषी का दीप्त क्यों नहीं हुआ और विनाशी का जो है क्यों अदीप्त नहीं हुआ। तो प्यारे बच्चों, इन सभी प्रश्नों का जवाब हम आपको जरूर देंगे। ध्यान से देखना क्या होता है, क्यों ऐसा प्रोसेस होता है। प्यारे बच्चों आइए अब इनको हम क्या कर दे रहे हैं, मूव कर दे रहे हैं, तब समझेंगे। तब तक आप चाहो तो अब ध्यान से देखिएगा, आपके मन में जो ये बड़ा सा क्वेश्चन मार्क चल रहा है उसी का जवाब हम देने जा रहे हैं कि क्यों संपोषी व्यतिकरण के लिए विनाशी प्राप्त होता है। तो ध्यान से देखिएगा प्यारे बच्चों कि अगर हम मान लेते हैं कि जो ये अवरोध था, जो अवरोध था प्यारे बच्चों, ये दो तीक्ष्ण किनारे थे, ये यहां से लेके यहां तक, यहां से लेके यहां तक की जो बीच की जो पथांतर है वो अगर हम नाम दे दें लैम्डा बाबू को, क्या नाम दे दें, लैम्डा वाले बाबू को। यही बोल रहे थे ना कि इनके लिए जो पथांतर है वो लैम्डा टू लैम्डा प्राप्त होता है, तो संपोषी के लिए यहां से लेके यहां तक का पथांतर मान देते हैं, लैम्डा मान देते हैं। प्यारे बच्चों ध्यान से देखिएगा, अगर मैं बोला था कि यहां से एक प्रकाश किरणें नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, सौ नहीं, दो सौ नहीं, हजार नहीं, अनंत प्रकाश किरणें यहां से होकर क्या करती हैं, गुजरती हैं। तो मैं केवल मानता हूं भैया कि मान लेता हूं कि यहां से लेके यहां तक केवल सौ प्रकाश किरणें गुजरी हैं। कितनी प्रकाश किरणें होकर गुजरी हैं? सौ प्रकाश किरणें इस छिद्र से होकर गुजर रही हैं और ये किसी पर्दे पर क्या हो रही है, पड़ रही है प्यारे बच्चों। तो ध्यान से देखना, अगर मैंने कहा कि ये कोई हमारी फर्स्ट किरण होगी और ये कोई हंड्रेड वाली किरण होगी, ध्यान से देखना दोस्तों, ये हमारी कोई फर्स्ट किरण होगी और ये कोई हमारा हंड्रेड वाला किरण होगा, तो भैया इनके इनके बीच का जो पथांतर होगा वो तो लैम्डा होंगे, इनके बीच का जो पथांतर होगा वो कौन सा होगा, लैम्डा होगा। परंतु दोस्तों जब मैं बात करूं कि इन्हीं दोनों किरणों को आधे आधे पे क्या कर देते हैं, डिवाइड कर देते हैं, यानी यहां से फर्स्ट सेकंड थर्ड ये फोर्थ ये फिफ्टी हो गए, और फिर आधे पे डिवाइड कर दे दोस्तों तो यहां से fifty one fifty two fifty three फिर उसके बाद ये हंड्रेड तक, मतलब जो सौ प्रकाश किरणें जा रही थी उन सौ प्रकाश किरणों को हमने आधे आधे पे क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया। अगर मैं अब पूछूं, अगर मैं अब आपसे ये चीज पूछूं कि बताओ ये जो फर्स्ट किरण है और ये जो इक्यानवा किरण है, इक्यावन मतलब 51, प्यारे बच्चों ये जो फर्स्ट किरण और इक्यावन किरण के बीच का जो पथांतर आएगा वो लैम्डा बटे क्या आ जाएगा, दो आ जाएगा, क्योंकि यहां से लेके हंड्रेड की जब हम बात कर रहे थे तब पथांतर लैम्डा आता था, परंतु जब हम पहले और इक्यावन की बात करें, दूसरे और बावन की बात करें, तीसरे और तिरपन की बात करें, चौथे और चौवन की बात करें, चौथे और पचपन पचपन प्रकाश किरणों के बीच की पथांतर की बात करें, तो इन सभी प्रकाश किरणों के बीच के तरंगों का जो पथांतर आता है वो लैम्डा बाई टू आता है। और प्यारे बच्चों ये लैम्डा बाई टू किन से मिलता है भैया? लैम्डा बाई टू तो जो है विनाशी व्यतिकरण से मिल रहा है ना, तो इसीलिए यहां पर जब हम संपोषी की घटना रखते हैं, संपोषी की घटना अर्थात लैम्डा बाबू को रख रहे हैं, तो हमको क्या मिलता है भैया? विनाशी की घटना यहां प्राप्त होती है। अब आप इतनी बात समझे? बिल्कुल नहीं समझे होंगे, क्योंकि बात यहां एक बार मैंने समझाया भाई, दो बार मैं समझा देता हूं तब आपको समझ में आ जाएगा। ध्यान से देखना, यहां से कितनी प्रकाश किरणें जा रही हैं, एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, कितनी हजार अनंत प्रकाश किरणें गुजर रही हैं छिद्र से। कितनी प्रकाश किरणें गुजर रही इस छिद्र से, इस अवरोध से कितनी प्रकाश किरणें गुजर रही, एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, कितनी हजार प्रकाश किरणें, अनंत प्रकाश किरणें इस छिद्र से होकर गुजर रही हैं। परंतु मैंने कितना मान लिया भाई, टोटल की संख्या कितना मान लियो, हंड्रेड मान लियो कि हंड्रेड प्रकाश किरणें इस अवरोध ए बी से होकर क्या कर रही हैं, गुजर रही हैं। अब ध्यान से अगर देखो तो मैंने कहा कि ये आपकी फर्स्ट किरण रही होगी और ये आपकी हंड्रेड किरण रही होगी, और इनके बीच का पथांतर अगर हम मान लेते हैं भैया लैम्डा है, इनके बीच का पथांतर क्या मान लेते हैं, लैम्डा है। अगर मैं आधे आधे क्या कर दूं, डिवाइड कर दूं, तो अगर मैं कहूं ये सेकंड वाली प्रकाश किरण और ये इक्यावन वाली जो प्रकाश किरण है, ये इक्यावन, ये सेकंड, ये आपकी थर्ड है और ये आपकी क्या है, बावन है। तो बताओ थर्ड वाली और बावन वाले के बीच का जो पथांतर आएगा वो लैम्डा बाई टू आएगा ना, क्योंकि आधे आधे पे पथांतर बट गया। तो भैया ये जो लैम्डा बाई टू है ये संपोषी में थोड़ू आता है, देख लीजिए कहीं संपोषी में आया है, कहीं संपोषी में पथांतर आया है, ऐसा नहीं आता। तो ये किस में आता है, विनाशी में आता है। इसलिए प्यारे बच्चों जब हम विवर्तन में संपोषी की शर्तें रखते हैं तो हमको विनाशी मिलता है, और विनाशी की शर्तें जब रखते हैं तो संपोषी मिलता है। अब विनाशी में कैसे होता है, आइए हम आपको समझाते हैं विनाशी में कैसे होता है। तो इसको आप ये जरूर समझ गए होंगे। अब हम इसको हटा दे रहे हैं, मूव कर दे रहे हैं, तो अब बात करेंगे कि विनाशी। तो ध्यान से देखिएगा प्यारे बच्चों कि विनाशी में संपोषी कैसे प्राप्त होता है। ये हो गई आपकी प्रकाश किरण, ये हो गई आपकी फर्स्ट प्रकाश किरणें जो यहाँ से गुजर रही हैं अवरोध ए और बी से, और ये हो गई आपकी हंड्रेड प्रकाश किरणें। भैया ध्यान से देखना है आप, इन दोनों का जो पथांतर होगा वो विनाशी व्यतिकरण के लिए क्या होता है, विनाशी व्यतिकरण के लिए जो पथांतर होता है यंग के प्रयोग में हमने बताया था, विनाशी व्यतिकरण के लिए यहां से भी आप समझ सकते हैं, विनाशी व्यतिकरण के लिए जो पथांतर होता है डेल्टा एक्स इक्वल टू क्या होता है, डेल्टा एक्स, तो डेल्टा एक्स इक्वल टू होता है आपका लैम्डा बाई टू आता है, फिर उसके बाद तीन लैम्डा बाई टू आता है, फिर पांच लैम्डा बटे दो आता है, फिर सात लैम्डा बटे दो, ऐसे डॉट डॉट चलता रहता है। तो प्यारे बच्चों मैं इसमें से उठा के क्या कर रहा हूं कि मान ले रहा हूं कि इनके बीच का जो पथांतर है वो तीन लैम्डा बटे दो है, यानी जरा सा सोचो पहले और सौवें, पहले और सौवें प्रकाश किरणों का जो पथांतर है वो तीन लैम्डा बटे दो है। अब बोलो भैया मैं अगर इन तीन लैम्डा बटे दो को बांट दूं ए ऐसे करके एक भाग क्या कर दूं प्यारे बच्चों, और सोचो जरा इस तीन लैम्डा बटे दो को मैं तीन भाग में बांट रहा हूं, तो एक भाग, फिर ये दो भाग, ये तीन भाग, तो इनका भी पथांतर लैम्डा बाई टू, इनका भी पथांतर लैम्डा बाई टू, इनका भी पथांतर लैम्डा बाई टू। तो ध्यान से देखना दोस्तों कि ये एक दो कैंसिल हो जाएंगे क्योंकि एक प्लस हो जाएगा, एक दूसरा क्या हो जाएगा माइनस, तो ये lambda by two lambda by two cancel हो जाएगा, परंतु एक को तो बचे रह गए ना। अब ये जो एक बचा रह गया प्यारे बच्चों, ये वहां पर जाके क्या हो जाएगा, ब्राइट हो जाएगा, वो वहां जाके चमकने लगेगा। इसलिए हम कहते हैं कि विनाशी में हमको क्या मिलता है, संपोषी प्राप्त होता है, और संपोषी में क्या मिलता है, विनाशी प्राप्त होता है। जरूरी नहीं तीन लैम्डा की बात करें, पांचों लैम्डा बटे दो की बात कर ले तो प्यारे बच्चों हम मान लेते हैं कि ये ए है और ये बी है, यहाँ के बीच का जो पथांतर है, यहाँ से निकलने वाली तरंगों के बीच का जो पथांतर है वो पांच लैम्डा बाई टू नाम दे देते हैं। तो भैया यहाँ से लेके यहाँ तक को हम पहले क्या कर देते हैं, पांच भागों में बांट दें, एक दो फिर तीन फिर चार फिर पांच। अब देखो भैया की पथांतर लैम्डा बाई टू, इनकी पथांतर लैम्डा बाई टू, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, ये भी ये भी, फिर लैम्डा बाई टू फिर लैम्डा बाई टू, ये दोनों इनसे कैंसिल हो जाएंगे, बचा कौन, एक। तो ये जो एक होता है ये जाके उस पट्टी पर, उस जो है फ्रिंज पर, उस पर्दे पर चमकने लगता है, जिसके कारण जब विनाशी का पथांतर हम लोग अपनाते हैं तो वहां संपोषी प्राप्त होता है, जब संपोषी का पथांतर अपनाते हैं तो विनाशी प्राप्त होता है। प्यारे बच्चों इस प्रकार आप यहाँ पर समझ सकते हैं कि विनाशी पथांतर जब हम लोग उपयोग करते हैं तो हमको संपोषी क्यों मिलता है और संपोषी उपयोग करते हैं तो विनाशी क्यों मिलता है। उम्मीद है कि आज की क्लास में हमने जितनी चीजें आपको बताई हैं सारी चीजें आपको समझ में आई होगी प्यारे बच्चों। आज की क्लास केवल समझने योग्य थी, डेरिवेशन बहुत छोटा सा बहुत सरल ही था। आपके एग्जाम में एकल झिल्ली द्वारा विवर्तन अधिकतर क्वेश्चन पूछता है तो आप उस टॉपिक को विशेष तौर से ध्यान जरूर देंगे। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक नए चैप्टर के साथ, एक नए यूनिट के साथ। तब तक के लिए आप आज की वीडियो देखिए और एंजॉय कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। जय हिंद, जय Bharat। Thank you all dear student.